नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है और हमारे CGPSC Mains Programme पर भी। तो सबसे पहले तो इस वीडियो पर हम क्या बात करने वाला हैं उसका एक संक्षिप्त विवरण देख लेते हैं। इस वीडियो का जो केंद्र बिंदु होगा वो केंद्र बिंदु है क्वेश्चन के आंसर्स एक्सप्लेनेशन। ये क्वेश्चन कहाँ से हैं, तो ये क्वेश्चन Discussion Community पर 23 फरवरी को आपके समक्ष लाया गया था। ये क्वेश्चन है राष्ट्रीय आय या नेशनल इनकम टॉपिक से और यह टॉपिक है भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित। अर्थव्यवस्था हमारे पेपर 5 के भाग 1 का हिस्सा बनता है। इस क्वेश्चन के आंसर एक्सप्लेनेशन के साथ साथ और भी हम क्या बात करेंगे, तो इसके अलावा भी हम बात करेंगे कुछ क्यूरीज पर जो हमारे यूट्यूब के कमेंट सेक्शन पर सामान्य रूप से देखने को मिलते हैं और हमारे अन्य मीडियम पर भी हमारे तक छात्रों के द्वारा पहुंचाए जाते हैं। इसके साथ ही इस CGPSC Mains Programme के बारे में भी कई बात करेंगे कि ये आगे प्रोग्राम ये आगे कैसे बढ़ेगा, इसमें आप लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका क्या रहेगी और हमारे तरफ से और भी यहाँ पर क्या सुधारात्मक प्रक्रिया अपनाई जाएगी। तो चलिए इस समय की बर्बादी ना करते हुए सबसे पहले तो हम क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन पर ही चले आते हैं। जब हम नेशनल इनकम टॉपिक से कुछ क्वेश्चन वहाँ पर देखते हैं तो क्वेश्चंस की जो प्रवृत्ति है, जो फीचर हमने वहाँ पर डाला है नेशनल इनकम पर, वो बहुत ही सरल है, बहुत ही स्टैटिक है। मतलब कि अगर आप उन क्वेश्चंस को देखें तो बहुत ही ऐसा क्वेश्चन है कि कई लोगों को ईजी लगेगा और कई लोगों को लगेगा कि ऐसे क्वेश्चन तो सामान्य रूप से अब मेंस के एग्जाम पर तो नहीं आएंगे क्योंकि अब स्तर काफ़ी बढ़ चुका है। बिल्कुल सही, ऐसा आप लोगों को लग रहा होगा तो इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जब हम यहाँ पर क्वेश्चन डाल रहे थे तो पहले ये प्रयास किया गया कि नेशनल इनकम को दो भागों में बांट दिया जाए। पहला जो भाग होगा इसमें जो क्वेश्चन दिए जाएंगे ये स्टैटिक पोर्शन से संबंधित होंगे और जो दूसरा भाग होगा वो डायनामिक चीज़ों से संबंधित होगा। क्योंकि हम क्वेश्चन देते हुए ये भी सुनिश्चित करना चाहते हैं कि क्वेश्चन एक्सप्लेन करते हुए आपके टॉपिक भी यहाँ पर कवर होते जाएं, अर्थात आपको उस विषय पर भी आपकी पकड़ काफ़ी मजबूत होती जाए। जैसे कि कई प्रश्न हमारे YouTube के कमेंट सेक्शन पर देखने को मिले, जैसे कि रुपेश मरकाम जी हैं, उनका ये सामान्य रूप से YouTube comment section में प्रश्न था कि अगर कोई व्यक्ति मेंस की तैयारी पहले नहीं किया है, पहली बार वो अपनी तैयारी कर रहा है, कभी उसने मेंस नहीं लिखा, कभी उसने आंसर प्रैक्टिस नहीं किया, तो क्या उसको इसका लाभ मिलेगा? कई ऐसे भी प्रश्न आते हैं। तो इसके लिए मैं बता दूं कि आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, आप बिल्कुल भी अपने मन में कोई भी ऐसा प्रश्न ना उठाएं जो आपकी क्षमताओं को धूमिल करे। आप यह माने कि आप पहली बार या आखिरी बार या अनुभवी ऐसे सारी श्रेणियों में अपने आप को रखना छोड़ दें।
आप सिर्फ ये करें कि जो भी वहाँ पर क्वेश्चन दिखता है उस क्वेश्चन पर जो भी आपके पास जानकारी है, जो भी हमारे द्वारा आपको गाइडेंस दिया जा रहा है, उन सारे चीज़ों का आप क्या करें, समाहित तौर पर एक उत्तर वहाँ पर रख दें। आप यह सुनिश्चित करें कि आप जब वहाँ पर उत्तर लिखें तो वो आपका बेस्ट आंसर हो। ज़रूरी नहीं कि आप पहले ही प्रयास में सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन अपना दिखा दें, लेकिन उस उत्कृष्टता की ओर जाने के लिए आपको पहली सीढ़ी तो चढ़नी पड़ेगी। और पहली सीढ़ी क्या है कि आप बहुत सारे प्रश्नों पर अपने आप को फंसाए बिना आप प्रश्नों पर जो जानकारी है उसको अपने भाषा पर वहाँ पर लिख दें। जब आप ये पहली सीढ़ी चढ़ जाएंगे तब आप सफलता नामक मंजिल तक पहुंच पाएंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप ये सारी चीज़ों को हटा दें कि पहले प्रयास पर या फिर हमारे पास अनुभव नहीं है, इन सारी चीज़ों को हटा दें और आप अपना प्रयास वहाँ पर देना शुरू करें, क्योंकि अनुभवी व्यक्ति भी कभी ना कभी पहली बार तो शुरुआत किया ही होता है। तो चलिए इस क्वेश्चन पर हम आते हैं, डिफाइन करें। और पहला जो यहाँ पर पॉइंट था वो था जीडीपी, सकल घरेलू उत्पाद या फिर ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, उसको डिफाइन करना था। एक बहुत ही अच्छा प्रयास साक्षी मित्तल के द्वारा देखने को मिला वहाँ पर मुझे, और साक्षी मित्तल के भी उत्तर आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं कि जीडीपी के बारे में उन्होंने क्या लिखा है। जीडीपी को यहाँ पर परिभाषित करना है, ध्यान रखिएगा, परिभाषित करने को कहा गया है। परिभाषित करते समय यह चीज़ ध्यान रखें कि परिभाषा देने के अलावा कोई और अन्य जानकारी ना दें आप वहाँ पर, क्योंकि वो व्यर्थ चला जाएगा, क्योंकि जो उत्तर आपसे अपेक्षा की जा रही है वो परिभाषा की जा रही है, अन्य उसके बारे में आप कितनी जानकारी रखते हैं वो आपसे अपेक्षा नहीं की जा रही है। तो जो हमारा पहला पिलर था, जो हमने हमारे हमने एक वीडियो पर देखा था कि उत्तर लेखन अभ्यास हेतु कौन सी महत्वपूर्ण बिंदुएं हमें ध्यान में रखनी है, उसका पहला पिलर था कि कंटेंट आपका सही होना चाहिए और टू the point भी होना चाहिए। तो अगर हम इसे डेफिनेशन के फॉर्मेट पर देखें तो डेफिनेशन इसका कुछ इस प्रकार से होगा, मैं बोर्ड में लिख देता हूं। डेफिनेशन के फॉर्मेट पर लाने के लिए यहां पर आपने यहां देखा money value of all the final goods and services produced within a territory in a specific period of time is called gross domestic product. Hindi में अगर आप उसका अनुवाद देखें तो एक निश्चित समय अवधि में किसी भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को उस भौगोलिक क्षेत्र का सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर उस भौगोलिक क्षेत्र मैंने नहीं लिखा, लेकिन आप ये स्पष्ट करेंगे। अब बात आती है कि इसमें सामान्य रूप से गलती छात्रों ने क्या किया Discussion Community पर। गलती तो नहीं थी, लेकिन थोड़ा सा अगर और परफेक्ट हो सकता था। जैसे कि कई छात्रों ने वहाँ पर कंट्री लिख दिया, लेकिन ध्यान रखिएगा कि हमने यहाँ पर भौगोलिक क्षेत्र कहा है। भौगोलिक क्षेत्र अगर विश्व का हुआ तो विश्व की जीडीपी, भौगोलिक क्षेत्र अगर देश का हुआ, कंट्री का हुआ तो कंट्री की जीडीपी, और भौगोलिक क्षेत्र अगर राज्य का हुआ तो राज्य की जीडीपी, जिसे हम सामान्य रूप से जीएसडीपी भी कहते हैं। आपसे परिभाषा पूछा गया है जीडीपी का। अगर आप वहां पर भौगोलिक क्षेत्र की जगह देश लिखते हैं तो जो आपकी इस डेफिनेशन की व्यापकता हो सकती थी, अर्थात समस्त प्रकार के भौगोलिक क्षेत्र को जो ये समाहित कर रहा था, उसे आप थोड़ा सा संकीर्ण कर दिए और आपने देश लिखकर जीडीपी को सिर्फ कंट्री के डिफाइंड फॉर्म में यहाँ पर रख दिया। तो ये बेहतर होगा कि आप देश ना लिखकर, कंट्री ना लिखकर अगर आप भौगोलिक क्षेत्र लिखें तो आपके उत्तर की यहाँ पर जो प्रामाणिकता है वो काफ़ी और बढ़ जाएगी। कई गलती यहाँ पर ये हुआ कि जो निश्चित समय अवधि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, ये आप देख रहे होंगे निश्चित समय अवधि, कई छात्रों ने यहाँ पर वित्तीय वर्ष लिख दिया। ध्यान रखिएगा, जीडीपी का जो आकलन होता है वो वित्तीय वर्ष या एक साल पर नहीं, ये तिमाही पर भी होता है, क्योंकि हम सामान्य रूप से देखते हैं quarterly GDP, half yearly GDP और फाइनेंशियल अगर एक साल हो गया तो वित्त वर्ष हो सकता है। तो अगर हम सिर्फ एक वर्ष के बारे में यहाँ पर लिख देंगे तो ऐसा लगेगा कि आपके डेफिनेशन को आपने क्या कर दिया, थोड़ा सा छोटा कर दिया है। और आप जीडीपी के डेफिनेशन को अगर व्यापकता देना चाहते हैं और अच्छा उसकी गुणवत्ता बढ़ाना चाहते हैं तो आप कोशिश करें कि वहाँ पर कोई समय ना लिखें, आप निश्चित समय अवधि लिख लें। सामने वाले के ऊपर डिपेंड करता है कि उसको साल भर समझना है, छः महीना या तीन महीना। इसके अलावा भी जैसा मैंने कहा कि साक्षी मित्तल के उत्तर मुझे इसमें काफ़ी अच्छे लगे। उनके उत्तर अच्छे इसलिए लगे क्योंकि उन्होंने क्या किया कि ये जो गुड्स एंड सर्विसेज थे, इस गुड्स एंड सर्विसेज पर यहाँ पर तीन क्षेत्रों को भी जोड़ दिया। उन्होंने कहा कि goods and services of all the sectors, primary sector, secondary sector and tertiary sector. तो कहने का मतलब यह है कि उन्होंने इस डेफिनेशन को थोड़ा सा और सरल कर दिया और स्पेसिफिक कर दिया। ये स्पेसिफिक कर देने से उनकी जो उत्तर है बाकियों के उत्तर से थोड़ा और तुलनात्मक रूप से काफ़ी बेहतर दिखने लगता है। तो इस तरीके से आपका ये डेफिनेशन आपका ये परफेक्ट है। इसके अलावा भी जब मैंने कहा था कि प्रेजेंटेशन पर भी आपको काम करना है, देखिए कंटेंट तो आपने लिख लिया, टू the point भी लिख लिया, इसके बाद आपने भाषा का स्तर भी काफ़ी अच्छा रखा। अब प्रेजेंटेशन पर अगर हम बात करें तो प्रेजेंटेशन पर आप अंडरलाइन करना, जैसे मैंने आपको बताया था, तो आप यहाँ पर टेरिटरी को यहाँ पर अंडरलाइन कर सकते हैं। क्यों टेरिटरी को अंडरलाइन यहाँ पर किया जा रहा है? क्योंकि जब आप बाकी सारे पैमानों को देखेंगे राष्ट्रीय आय के, जैसे कि GNP, NNP, per capita income, वहां पर दूसरे जीडीपी को जीएनपी से अंतर कौन बनाएगा, तो यही टेरिटरी के आसपास कुछ चीज़ें ऐसी बदलेंगी जो जीएनपी और जीडीपी को भिन्न कर देंगे। आप यहाँ पर भौगोलिक क्षेत्र को ऐसे अंडरलाइन कर सकते हैं। एक सवाल मेरे पास आया था ममता टंडन का। ममता टंडन ने यह कहा था कि अंडरलाइन के जगह अगर हम डार्क कर दें उस शब्द को तो क्या ये बेहतर तरीका हो सकता है? देखिए, आप ये समझें कि अंडरलाइन किया जाना या फिर डार्क किया जाना कोई भी तरीका हो, इसका उद्देश्य क्या है? उसका उद्देश्य ये है कि जो भी चीज़ें आपने लिखी हैं उन सारे ही पैराग्राफ को अगर कोई एक ऐसा शब्द है जो अब अकेला वही शब्द उस पैरा, पूरे पैराग्राफ को डिफाइन कर दे रहा है, उसे हमें जांचकर्ता के सामने, उसकी नज़रों के सामने में हमें लेकर आना है। तो आप अंडरलाइन भी कर सकते हैं, आप डार्क भी कर सकते हैं, लेकिन आप ये ध्यान रखेंगे कि इस प्रेजेंटेशन में आपका समय ना बर्बाद हो, क्योंकि शब्द सीमा के नाम साथ साथ आपके पास में समय सीमा नाम की भी बेड़ी आपके हाथ में बंधी रहेगी जब आप मेंस लिखते रहेंगे। तो तो अगर आप डार्क करते हैं और बहुत ज़्यादा डार्क करते करते अगर आपको समय ज़्यादा लग रहा है तो वहाँ पर मिली सेकेंड और सेकंड का भी मामला बहुत कीमती होता है। अंडरलाइन करिए, बहुत सरल और बहुत जल्दी हो जाएगा। चलिए उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं कुछ एक और प्रश्न पर। प्रश्न ये था कि पूछा ये गया था मुझे किसके द्वारा, तो ये इंद्रजीत बघेल के द्वारा पूछा गया था कि क्या हम अपने आंसर को बाइलिंगुअल रख सकते हैं क्या, हिंदी इंग्लिश ऐसा मिक्स कर सकते हैं क्या। देखिए इंद्रजीत, बाकी सारे विषय पर तो ये प्रश्न उतना ज़्यादा प्रभावी नहीं होता, लेकिन जब हम इकोनॉमी का पेपर लिख रहे होते हैं तो ये प्रश्न बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है, क्योंकि इकोनॉमी पर बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं जिसका हिंदी में हमें टर्म नहीं मिलता, वो इंग्लिश में ही सामान्य रूप से दिखता है। इवन किताबों में भी हमें वो इंग्लिश में दिख जाता है और न्यूज़पेपर में भी सामान्य रूप से। जैसे कि अगर देखा जाए तो जीडीपी सामान्य रूप से जीडीपी ही इस्तेमाल किया जाता है जब हम हिंदी की किताब देखें या फिर न्यूज़पेपर देखें। सकल घरेलू उत्पाद सामान्य रूप से यहाँ पर नहीं दिया जाता। इस उत्तर का, इस ये जो सवाल था आपका इंग्लिश यूज़ कर सकते हैं, तो देखिए आप यथासंभव ये प्रयास करें कि आपका जो उत्तर हो वो एक ही भाषा का हो, आपका उत्तर जो है वो दो भाषा का ना दिखे। आप यथासंभव ये प्रयास करें कि आप अगर हिंदी में लिख रहे हैं तो हिंदी में ही लिखें। मान लीजिए कि अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि आप नहीं, आपको वो शब्द का अर्थ नहीं पता, तो आप वहाँ पर इंग्लिश में लिख सकते हैं, वो एक वैलिड रीज़न होगा। लेकिन ये ध्यान रखेंगे कि जब आप वो लिखें तो वो देवनागरी में होना चाहिए। ये नहीं कि आपने यहाँ पर पूरी डेफिनेशन लिख दी हिंदी में और फिर जीडीपी कर लिया, आप वहाँ पर जीडीपी को जा में बड़ी की मात्रा, डा में बड़ी की मात्रा और पा में बड़ी की मात्रा लिखकर आप आगे बढ़ सकते हैं। तो ये इंग्लिश का यहाँ पर आप इस तरीके से उपयोग कर सकते हैं, लेकिन फिर से वही बात, यथासंभव प्रयास करेंगे कि आप अपने उत्तर को एक ही भाषा पर रखें। चलिए अब हम बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन पर या फिर दूसरे डेफिनेशन पर कि जीडीपी तो समाप्त हो गया, अब बात करते हैं जीएनपी पर। अच्छा, जीडीपी पर भी कई लोगों का ऐसा था कि कुछ लोगों ने यहाँ पर मेजरमेंट का फॉर्मूला डाल दिया। मेजरमेंट का फॉर्मूला अभी नहीं डालेंगे, सिर्फ डिफाइन करने को पूछा गया है तो सिर्फ डिफाइन ही करेंगे। आपको उसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी होगी बेशक, क्योंकि जीडीपी बहुत सरल है, बहुत ज़्यादा जानकारी होगी, लेकिन आप भावनाओं में नहीं बहेंगे, भावनाओं में बहते बहते आप कहीं गड्ढे में ना गिर जाएं, इसलिए आप सिर्फ जितना पूछा गया है उतना ही आप वहाँ पर लिखेंगे। चलिए अब हम आते हैं दूसरे डेफिनेशन पर, और वह है जीएनपी या ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। अब बात ये करते हैं कि जब हमको जीडीपी पता है, जीडीपी से ही आगे बढ़ते हैं हम जीएनपी की ओर। आप ये कोशिश करेंगे कि कितना कम से कम आपके इनपुट पर आप ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट निकाल सकें। आप अगर किसी भी विषय को पढ़ते हैं, आंसर प्रैक्टिस करते हैं, तो आपके ये तरीका अगर आप अपनाते हैं कि बहुत ही कम इनपुट देने पर आप ज़्यादा आउटपुट निकालें तो काफ़ी बेहतर होगा। जैसे कि जब आप जीडीपी लिख लेते हैं और आपको जीएनपी लिखना होगा तो जीडीपी पर ही कुछ आप ऐसा अंतर कर दें जहां पर आप जीएनपी को इजीली डिफाइन कर दें।
जैसे कि जीएनपी क्या है, तो देखिए जीडीपी जब हम निकालते हैं तो जीडीपी पर यह थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन फॉर्मेट पर जा रहा हूं मैं, आंसर कैसा होगा जीएनपी पर उस पर भी हम थोड़ी देर में चले आएंगे, क्योंकि हमें उन लोगों को भी ध्यान में रखना है जिनके मन में ऐसा भय है कि वह पहली बार तैयारी कर रहे हैं, पहली बार मेंस लिख रहे हैं या फिर पहली बार मेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके ये जो भय है उस भय को भी वहाँ निकालना ज़रूरी है। इसलिए उन सारे थोड़ी-थोड़ी एक्सप्लेनेशन बीच में होते रहेंगे। बाकी जो अनुभवी व्यक्ति हैं वो ये अपने शुरुआती दौर की याद करेंगे और उनकी ये सहायता करेंगे। तो चलिए, जब हम जीएनपी को समझते हैं तो जीएनपी क्या है। जीडीपी पर हमने जो मौद्रिक मूल्य निकाला उसमें हमने देखा कि निवासियों की आय प्रदर्शित होती है, अर्थात हमारे वो नागरिकों की आय नहीं होती जो विदेशों में कार्यरत हैं, और जीडीपी में वो मौद्रिक मूल्य जुड़ चुकी होती है जो विदेशी हैं और हमारे भौगोलिक क्षेत्र पर निवास कर रहे होते हैं। तो इस तौर पर हमको क्या करना होता है कि हमें सकल राष्ट्रीय उत्पाद, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, अर्थात नागरिकों की आय तक पहुंचना पड़ता है। ये क्यों हम पहुंचते हैं? क्योंकि हम जब राष्ट्रीय आय पढ़ रहे होते हैं तो राष्ट्रीय आय किसी भी राष्ट्र के नागरिकों की आय की कहानी होती है, और नागरिकों की आय जीडीपी से ज़्यादा शुद्ध रूप से वो जीएनपी बताएगा। कैसे बताएगा? वो ब-, ऐसे करेगा कि जीडीपी में जो विदेशियों की मौद्रिक मूल्य जुड़ी हुई है उसे हटा दिया जाएगा और हमारे नागरिक जो विदेशों में कार्यरत हैं उनके मौद्रिक मूल्य को लाकर जोड़ दिया जाएगा, और उसके बाद जो मौद्रिक मूल्य हमें मिलने वाली है वो जीएनपी बन जाती है। अब ये जीएनपी का एक इक्वेशन भी होता है जहां पर GDP plus net factor income from abroad या फिर विदेशों से होने वाली निव्वल इनकम आय को हम जोड़ देते हैं वहां पर, ये हमारा ऋणात्मक होता है और हमारी जीएनपी जीडीपी से कम हो जाती है। तो अगर लेकिन इसे सिर्फ डिफाइन करना हो तो ध्यान रखिएगा कि जीडीपी क्या कहता है। निश्चित समय अवधि पर किसी भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। अब जैसे कि जीडीपी के डेफिनेशन हमने यहाँ पर देखा, निश्चित समय अवधि पर किसी भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादित, तो अगर इस, इस ही डेफिनेशन को या फिर इतने ही इनपुट पर मुझे जीएनपी की ओर जाना हुआ तो मैं क्या करूंगा कि इस भौगोलिक क्षेत्र को यहाँ से हटा दूंगा और ये डेफिनेशन कुछ इस तरीके से बनाने का प्रयास करूंगा कि निश्चित समय अवधि पर किसी राष्ट्र के, किसी राष्ट्र के नागरिकों द्वारा, यहां पर आपने नागरिक लिख दिया, नागरिकों द्वारा उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को उस राष्ट्र का सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं या फिर ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट कहते हैं। देखिए, अगर आप डेफिनेशन फॉर्मेट में जाएं तो जीएनपी का ये सबसे उपयुक्त डेफिनेशन दिख रहा है। देखिए यहाँ पर क्या कह दिया गया है, किसी राष्ट्र के नागरिकों द्वारा। अब नागरिक जो देश के भीतर निवासरत हैं उनकी भी आय जुड़ी हुई है और वह नागरिक जो विदेशों में कार्यरत हैं उनकी भी आय जुड़ी हुई है। और आपको ये सब बताने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है कि जीडीपी से किसको हटा रहे हैं किसको घटा रहे हैं। सिर्फ हमने यहाँ पर जीएनपी को डिफाइन कर दिया और बता दिया कि money value of all the final goods and services produced by the nationals of any country is called gross national product of that particular country. तो इस तरीके से हमने जीडीपी के डेफिनेशन से ही थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करके हम जीएनपी के डेफिनेशन तक पहुंच गए। जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड आपको यहाँ पर अंडरलाइन करने की ज़रूरत पड़ेगी वह पड़ेगी नागरिकों की, क्योंकि जीडीपी भौगोलिक क्षेत्र की आय थी और जीएनपी नागरिकों की आय। इन दोनों को भिन्न कौन करता है, तो एक तरफ वो जगह जहां उत्पादन हो रहा है और जीएनपी को कर देता है वो लोग जो ये उत्पादन कर रहे हैं, और इतने में ही आपका डेफिनेशन समाप्त हो जाता है। आप इसके अलावा भी कोई अन्य जानकारी लिखेंगे तो भी आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स में अंतर नहीं दिखेगा, आपको इतने पे ही आपको पर्याप्त अंक यहाँ पर प्राप्त हो जाएंगे। अब इसी क्वेश्चन पर अगर हमें कुछ और शब्द जोड़ने पड़े तो जैसे मान लेते हैं कि ये तीस शब्दों का था, डेफिनेशन समाप्त, और हमारे पास यही डेफिनेशन साठ शब्दों पर भी आपसे पूछा गया, तो यूट्यूब के कमेंट सेक्शन पर बस्तरवासी एक्सप्रेस नाम के एक व्यक्ति ने प्रश्न पूछा कि इसी डेफिनेशन को अगर हमें और ज़्यादा वर्ड पर लिखना हुआ तो क्या करेंगे, तब आप अन्य जानकारी डाल सकते हैं। जैसे कि आपने जीएनपी लिखा तो आप जीएनपी के बाद लिख सकते हैं कि जीडीपी से तुलनात्मक रूप से ज़्यादा शुद्धतम रूप है ये राष्ट्रीय आय का। जीएनपी और जीडीपी का इक्वेशन भी आप वहां पर लिख सकते हैं कि GNP equals to GDP plus minus net factor income from abroad. आप ये भी लिख सकते हैं कि हमारी जीएनपी या फिर भारत की जीएनपी जीडीपी से कम होती है क्योंकि हमारी net factor income from abroad negative होती है, ऋणात्मक होती है। तो ये बस्तरवासी एक्सप्रेस का ये सवाल था और कई लोगों का ये सवाल होता है कि जितनी चीज़ें लिखी गई हैं उसके अलावा अगर वो कम शब्द पर हमको पता है, ज़्यादा शब्द आया तो आप उसके बाद अन्य जानकारी यहाँ पर डाल सकते हैं। चलिए, जीडीपी जीएनपी को परिभाषित करने के बाद अब हम एनएनपी और प्रति व्यक्ति आय को भी परिभाषित करते हैं दिए गए शब्द सीमा के भीतर। एनएनपी को अगर आप देखें तो एनएनपी का जो इक्वेशन होता है वो आपने यहाँ पर देखा है। ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन पर नहीं जाएंगे क्योंकि यह जो हमारा प्रोग्राम है उसका मुख्य उद्देश्य आंसर राइटिंग प्रैक्टिस पर है, और अगर हम एक्सप्लेनेशन वाले फॉर्मेट पर बहुत ज़्यादा चले जाएंगे तो जो इसका मुख्य उद्देश्य होगा वो पूर्ण होने में थोड़ी सी समस्या आएगी। तो देखिए, ये था एनएनपी का आपका इक्वेशन होता है। जीएनपी से जब मूल्यह्रास या डिप्रिसिएशन वाली कुछ राशि को हम हटा देते हैं तो हमें नेट नेशनल प्रोडक्ट या फिर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त होता है। अब इस इक्वेशन को ही हमें परिभाषित करना है। तो ध्यान रखिएगा, हमने अभी तक जीएनपी का डेफिनेशन देख लिया है। हमने क्या देखा है कि जीएनपी कौन सी मौद्रिक मूल्य है, तो जीएनपी एक निश्चित समय अवधि पर किसी राष्ट्र के नागरिकों द्वारा उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को हम उस राष्ट्र का सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। अब इस सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से कुछ डिप्रिसिएशन यहाँ पर माइनस हो गया है, मूल्यह्रास माइनस हो गया है और उसके बाद हमें एनएनपी प्राप्त होता है। तो इसी जीएनपी के इक्वेशन पर हमें यहाँ पर या जीएनपी के डेफिनेशन पर हमको एनएनपी तक जाने के लिए डिप्रिसिएशन वाली परिभाषा को यहाँ पर जोड़ना होगा। ये कुछ इस प्रकार से दिख सकता है। अगर हम देखें तो एक निश्चित समय अवधि पर हम जीएनपी डिफाइन कर रहे हैं, एक निश्चित समय अवधि पर किसी राष्ट्र के नागरिकों द्वारा उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य से, अब यहां रुकेंगे हम, मूल्य से मूल्यह्रास से होने वाली हानि को जब हटा दिया जाता है तो हमें शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त होता है। तो हमने बहुत ही सिस्टमेटिक वे में क्या किया कि जीएनपी का जो डेफिनेशन हमें पता था, और जीएनपी का डेफिनेशन हमें पता था जीडीपी के डेफिनेशन से, जीडीपी से कुछ परिवर्तित करके हमने जीएनपी का डेफिनेशन बनाया और जीएनपी के डेफिनेशन में कुछ हमने परिवर्तन लाकर एनएनपी के डेफिनेशन तक पहुंच गए। इंग्लिश में यही क्या हो जाएगा, when losses due to depreciation, when losses due to depreciation deducted from the money value of all the final goods and services produced by the nationals of any country is called national product. अब बात आती है कि ये हो गया आपका डेफिनेशन में इतने रूप में खत्म हो गया। तीस शब्दों के बाद अगर इसमें इसी, इसी एनएनपी को अगर आपसे पूछा जाए थोड़े और अधिक शब्दों पर, तो आप यहाँ पर ये इक्वेशन भी लिख सकते हैं। उसके साथ ही आप यह भी बता सकते हैं, क्योंकि इसके नाम से ही यह इंगित होता है कि यह राष्ट्रीय आय का सबसे शुद्धतम रूप कहलाता है, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ इनकम। क्यों ये प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ इनकम कहलाता है? वो इसलिए क्योंकि जीडीपी से हमने कुछ शुद्धता की ओर जब हम आगे बढ़े थे तो जीएनपी पहुंचे थे। जीडीपी में वो अशुद्धता क्या थी? तो जीडीपी की मौद्रिक मूल्य जब हम देखते थे उसमें नागरिकों की आय जो विदेश में कार्यरत है वो नहीं जुड़ा होता था और विदेशी की आय जो देश के भीतर में कार्यरत है उनकी जुड़ी होती थी। वहां से हमने इन दोनों ही चीज़ों को जोड़ घटाकर हम जीएनपी तक पहुंचे और जीएनपी के बाद जब वो मौद्रिक मूल्य हम, हमें मिलता है जीएनपी का, उसमें से मूल्यह्रास जैसी एक इम्प्योरिटी और हटा देते हैं और उसके बाद जो हमें मनी वैल्यू मिलता है वह नेट नेशनल प्रोडक्ट या फिर किसी भी राष्ट्र के नागरिकों की आय का सबसे जो बेहतर सम यहाँ पर दिखेगा, जोड़ दिखेगा, वो एनएनपी होता है। तो इसलिए ये नेट नेशनल प्रोडक्ट या फिर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद कहलाता है। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। हमारे अंतिम डेफिनेशन जो था वो था पर कैपिटा इनकम पर। पर कैपिटा इनकम या प्रति व्यक्ति आय, पीसीआई। इक्वेशन के फॉर्म में आपको ये पता होगा कि एनएनपी से जब हम पॉपुलेशन को भाग दे देते हैं, जनसंख्या को भाग दे देते हैं, तो हमें प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होता है। ध्यान रखिएगा कि प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए आपने एनएनपी का यहाँ पर प्रयोग किया है। जीडीपी के आधार पर भी प्रति व्यक्ति आय निकाला जा सकता है। ये आप जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी किसी के आधार पर भी अगर आप जनसंख्या विभाजित कर दें तो प्रति व्यक्ति आय निकलेगा। लेकिन प्रति व्यक्ति आय जो शुद्ध प्रति व्यक्ति आय जो सबसे परफेक्ट होता है वो एनएनपी होता है। अगर जीडीपी पर जनसंख्या को आप भाग दे देते हैं तो प्रति व्यक्ति आय on the basis of GDP आपका वो कहलाएगा।
तो प्रति व्यक्ति आय को अगर आप डिफाइन करना चाहें तो अभी तक आपने एनएनपी को डिफाइन तो कर ही लिया था। अब वहीं पर आपको कुछ इस इक्वेशन पे और कुछ मॉडिफिकेशन करना है इस इक्वेशन के साथ, इस इक्वेशन के आधार पर, और आपका प्रति व्यक्ति आय का डेफिनेशन भी यहाँ पर मिल जाएगा। प्रति व्यक्ति आय का जब आप डेफिनेशन लिखें तो वह इंपॉर्टेंट कीवर्ड जिसे आपको अंडरलाइन पर रखना है उसे आप ध्यान रखेंगे कि आप वहां पर क्या लिखेंगे कि यह किसी राष्ट्र के नागरिकों के वार्षिक औसत आय को दर्शाता है। और साथ ही आप क्या कहेंगे कि किसी भी राष्ट्र के आर्थिक वृद्धि का सबसे बेहतर सूचक प्रति व्यक्ति आय होता है, या फिर best indicator of economic growth of any country. तो जी इस प्रकार से हमारा डेफिनेशन वाला क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व हो जाता है। समय अभी तक थोड़ा ज़्यादा हो गया, लेकिन घबराइएगा नहीं, क्योंकि इतना अगर आपने कर लिया तो बाकी क्वेश्चन बहुत जल्दी ही आप आसानी से उसको एक्सप्लेन कर लेंगे, बेहतर आंसर क्या होता है वो भी आप समझ लेंगे। तो चलिए इस डेफिनेशन वाले क्वेश्चन के बाद हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं, जो क्वेश्चन आधारित था जीडीपी और जीएनपी के मध्य अंतर को लेकर। अगला जो प्रश्न है वो जीडीपी और जीएनपी के मध्य अंतर पर यहाँ पर आधारित है। तो जीडीपी और जीएनपी के अंतर पर आधारित ये प्रश्न, और आपको इसमें 60 शब्दों पर लिखना था इसका उत्तर। और इस जब आप अंतर लिखें तो मेरे द्वारा आपको पहले भी बताया गया है कि जब भी आप अंतर जैसी चीज़ों को लिखें तो सबसे बेहतर यहाँ पर जो प्रेजेंटेशन का फॉर्मेट दिखता है वो कॉलम वाइज दिखता है, क्योंकि एक तरफ अगर आप कोई एक पॉइंट लिखें ठीक उसके विपरीत दूसरा वाला पहलू क्या दर्शाता है वो वहीं पर सामने दिख जाएगा जांचकर्ता को। तो अब जब आप जीडीपी और जीएनपी का अंतर लिखें तो सबसे प्रमुख आप यहाँ पर डेफिनेशन लिखें, ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। जब भी आप कोई आंसर लिखते हैं, कोई भी आप पॉइंट वहाँ पर चूज करते हैं, तो सबसे पहले आप उन पॉइंट्स को वहाँ पर रखेंगे जो प्रायोरिटी पर सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण दिखता है। जीडीपी और जीएनपी के मध्य जब आप अंतर बता रहे हैं तो सबसे पहले तो इंपॉर्टेंस यही होता है कि आप उन दोनों के जो डेफिनेशन है उसके अंतर को बताएं। ये प्रायोरिटी लिस्ट पर सबसे उच्चतम श्रेणी पर आएगा। डेफिनेशन आपको जीडीपी और जीएनपी का पता चल चुका है। एक तरफ आप लिख देंगे कि विद इन अ टेरिटरी, और इस तरफ आप जीएनपी तरफ लिख देंगे बाय the nationals, अर्थात भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादित वस्तु और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य, यहाँ पर नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तु और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य डेफिनेशन पर आएगा। इस दो कॉलम के साथ साथ में आप तीसरा कॉलम और बनाएंगे और वह कॉलम होगा अंतर का आधार। जैसे कि पहला जो आपका पॉइंट यहां पर होगा, आपने जीडीपी पर आपने डेफिनेशन लिखा और जीएनपी पर, अर्थात जो चेक करने वाला व्यक्ति है उसको डेफिनेशन देखकर यह समझ में आ जाएगा कि पहला जो अंतर का यहां पर आधार लिया गया है वो परिभाषा लिया गया है। मतलब कि कितने आधारों पर इन दोनों के बीच में भिन्नताएं आपने स्पष्ट कर दी है अपने उत्तर पर, यह जांचकर्ता को दिखाना बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होगा। फिर उसके बाद जो यहाँ पर दूसरा आधार लिया जाएगा वहाँ पर उत्पादन से संबंधित, जब भी हम जीडीपी पर बात करते हैं तो यहाँ पर महत्वपूर्ण होता है कि कहाँ पर उत्पादन हो रहा है, where production is taking place. लेकिन जब जीएनपी पर उत्पादन से संबंधित जब हम बात करें तो वहां पर यह महत्वपूर्ण हो जाता है कि उत्पादन किसके द्वारा किया जा रहा है या फिर by whom production is taking place. तो जो दूसरा आधार लिया गया है ये वस्तु और सेवाओं के उत्पादन से संबंधित है। जीडीपी पर जहां पर आप बताएंगे कि कहां उत्पादन हो रहा है महत्वपूर्ण है, और जीएनपी पर आप बता देंगे कि उत्पादन किसके द्वारा किया जा रहा है, ये महत्वपूर्ण है। चलिए अगला जो अंतर अगर हम देखें तो वह महत्व पर आधारित है। जीडीपी के महत्व पर अगर आप नजर डालें तो जीडीपी की जो मौद्रिक मूल्य होती है वो उस भौगोलिक क्षेत्र के आंतरिक स्थिति को दर्शाती है। आंतरिक स्थिति को दर्शाती है का तात्पर्य क्या होगा, उस भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उपभोक्ता या फिर कंजम्पशन पर क्या डिमांड है वो दर्शाएगा कि बैंकिंग सेक्टर उस भौगोलिक क्षेत्र का कैसे कार्य कर रहा है, वह दर्शाएगा वहां मुद्रा स्फीति कैसे चल रही है, सरकार की राजकोषीय नीति कैसे कार्य कर रही है, निजी क्षेत्र कैसे काम कर रहे हैं, सार्वजनिक क्षेत्र कैसे काम कर रहे हैं। किसी भी देश की जीडीपी प्रमुख रूप से उस भौगोलिक क्षेत्र की आंतरिक स्थिति या इंटरनल स्ट्रेंथ का परिचायक होती है। यह महत्व आप जीडीपी पर बताएंगे। लेकिन जब आप जीएनपी पर जाएंगे तो जीएनपी पर आपको अंतर के तौर पर यहां सामने महत्व पर रखना होगा कि यह आंतरिक के साथ साथ बाहरी स्थिति भी दर्शाएगी, क्योंकि जब आपने जीएनपी निकाला तो आपने विदेशों से भी कुछ यहाँ पर आमदनी की लेन देन के बारे में आपने चीज़ें देखी कि किस प्रकार से हमारे नागरिक जो बाहर कार्यरत हैं उनकी आय को हमने यहाँ पर ले आया और हमारे देश में कार्यरत विदेशी उनकी आय उनके देश चली गई। तो अर्थात यहाँ पर जीएनपी की जो मौद्रिक मूल्य होगी वो किसी भी राष्ट्र की आंतरिक स्थिति तो दर्शाएगी ही और साथ में बाहरी स्थिति भी दर्शाएगी। उदाहरण के लिए अगर भारत के परिप्रेक्ष्य में आप देखें तो आपको देखने को क्या मिलता है कि हमारी जीडीपी जीएनपी से अधिक होती है, हमारी जीएनपी कम होती है। इसका तात्पर्य यह है कि जितनी राशि हमारे लोग विदेशों से कमा कर ले आते हैं उससे ज़्यादा राशि विदेशी हमारे देश से कमा कर ले जाते हैं। आप आयात निर्यात के उदाहरण से भी इस चीज़ को समझ सकते हैं। तो इस प्रकार से आप महत्व पर जो यहाँ पर पहला पॉइंट जैसा यहाँ पर आंतरिक स्थिति था, यहाँ पर आप आंतरिक और बाहरी स्थिति भी दोनों ही वहां पर डालेंगे। अब आते हैं दूसरे महत्व पर। जीडीपी जो होता है वो मात्रात्मक परिदृश्य होगा राष्ट्रीय आय का। मात्रात्मक परिदृश्य कहने का तात्पर्य यह है कि वस्तु और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की क्वांटिटी पर बात की जा रही है। लेकिन जब आप जीएनपी पर आएंगे तब यह मात्रात्मक नहीं अपितु गुणात्मक परिदृश्य को दर्शाएगा, क्योंकि यहां पर महत्वपूर्ण हो जाता है जीएनपी पर कि उत्पादन किसके द्वारा किया जा रहा है। अगर आपकी जीडीपी बहुत ज़्यादा मनी वैल्यू यहाँ पर दिख रही है लेकिन उसमें विदेशियों की भूमिका, उनकी भागीदारी अधिक है, तो आप ये समझेंगे कि मात्रात्मक तो आपका परिदृश्य काफ़ी बेहतर है, लेकिन जब आप गुणात्मक परिदृश्य की ओर जाते हैं तो ये जो जीडीपी बनी हुई है वो विदेशियों के द्वारा बनी हुई है, जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तौर पर अपने देश में वो लेकर जाएंगे। तो इसलिए जीएनपी पर जब आप बात करें तो यह गुणात्मक या qualitative aspect of national income represent करेगा और जीडीपी जो होगा वो मात्रात्मक परिदृश्य को रिप्रेजेंट करेगा।
इस अंतर की कहानी पर और आगे बढ़ते हुए आप ये भी वहाँ पर डाल सकते हैं कि भारत की जो जीडीपी होगी वो जीएनपी से ज़्यादा होगी। अंतर के स्थिति पर आप ये भी डाल सकते हैं कि जीडीपी जो होगा वो राष्ट्रीय आय का अशुद्ध रूप है, लेकिन जीएनपी तुलनात्मक रूप से शुद्ध रूप है। तो ये भी चीज़ आप वहाँ पर लिख सकते हैं। तो 60 शब्दों पर जो कीवर्ड चाहिए वो इन आधारों पर आप ये अंतर यहाँ पर लिख देंगे। अंतर लिखने के लिए बहुत ही अच्छा ये मापदंड होता है कि आप इस तरफ आधार लिख दें, जांचकर्ता को पता चल जाएगा कि ये इतने सारे जो अंतर लिखे गए हैं वो अंतर करने का आधार क्या था। चलिए, जीडीपी और जीएनपी के अंतर पर आपने ये समझ लिया। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर, और वो आधारित था जीडीपी स्थिर भाव और प्रचलित भाव से आप क्या समझते हैं। इस प्रश्न के उत्तर पर जाने से पहले इस विषय पर संबंधित कुछ मैं आपसे बात करना चाहूँगा। इंडियन इकोनॉमी या फिर अर्थव्यवस्था जब बहुत ही ज़्यादा स्टूडेंट से जब पूछा जाता है तो सामान्य रूप से एक बहुसंख्यक जो छात्रों का समुदाय है वो इस विषय को काफ़ी भयभीत रूप से देखते हैं। भयभीत होने का एक वाजिब कारण भी होता है उनके पास। कारण जैसे कि सबसे पहला तो यही होता है कि ये विषय समझ में नहीं आता, थोड़ी जटिलता होती है इसको समझने में। कारण नंबर दो ये है कि समझ में आ भी जाता है अगर, तो किसी भी प्रश्न का उत्तर कैसे लिखा जाए, ये भी एक समस्या का कारण है। जो भय का अगला कारण है वो कारण ये है कि हम समझ में आ भी जाता है, लिख भी लेते हैं, लेकिन जो इकोनॉमिक शब्दावली की यहाँ पर ज़रूरत होती है उत्तर पर एक अच्छे यहाँ पर मानक सिद्ध करने के लिए, वो अच्छे शब्दावली हमारे पास नहीं आते और हम आंसर जब लिखते हैं बहुत ही सामान्य सा लगता है। एक और भी बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर भय का कारण ये बनता है कि बहुत सारे ऐसे भी हम उदाहरण देखे हैं प्रश्नों के रूप में मेंस के एग्जाम में, जिसकी व्याख्या सिलेबस में कभी की ही नहीं गई थी, और इस कारण से ये भी समझ पाना मुश्किल हो जाता है कि क्या पढ़ा जाए, कहाँ से पढ़ा जाए, क्या अच्छा सोर्स होगा, क्या अच्छी किताब होगी जिसके सहायता से हम ये इकोनॉमी का सिलेबस आसानी से कवर कर लें। तो देखिए, इस सारे ही चीज़ों पर मैं दो मिनट आपसे बात कर लेता हूँ। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं सिलेबस और प्रश्नों के बीच की जो विसंगति दिखती है कि सिलेबस कुछ और है, प्रश्न भी हमारे जो आते हैं वो सिलेबस में दिखता नहीं है। उदाहरण के लिए स्ट्रेटेजिक सेल्स करके एक क्वेश्चन आया था, रणनीतिक बिक्री, ये सिलेबस पर इसकी व्याख्या आपको ऐसे शब्द के रूप में नहीं दिखेगी। जनांकिकी लाभांश भी कई बार पूछा गया है, लेकिन उसके बारे में भी सिलेबस पर वर्ड तो नहीं लिखा गया है। तो देखिए, इस चीज़ पर ज़्यादा आप परेशान ना हो। होता यह है कि जो इकोनॉमी है उस इकोनॉमी विषय की जो प्रवृत्ति है, सबसे प्रमुख प्रवृत्ति यह है कि ये बहुत ही डायनामिक है, बहुत ही ज़्यादा इसमें परिवर्तन देखने को मिलता है।
तो जब आप ओवरऑल क्वेश्चन देखें इकोनॉमी का तो लगभग 80% क्वेश्चन ऐसे ज़रूर होंगे जो सिलेबस से आपको सीधे तौर पर देखने को मिलते हैं, लेकिन हर साल 2-3 क्वेश्चन ऐसे ज़रूर होते हैं जो सिलेबस पर नहीं होते, लेकिन वो क्वेश्चन कहाँ से आते हैं? वो क्वेश्चन आते हैं करंट पर जो उनकी महत्वता देखी जा रही है उस पर। जैसे कि रणनीतिक बिक्री जब पूछा गया तो आपको पता है कि स्ट्रेटेजिक सेल्स या रणनीतिक बिक्री कुछ सरकार के सार्वजनिक उपक्रमों की बिकवाली से संबंधित है। ये टॉपिक जो था वो सिलेबस जब हमारा बना, जब मेंस के सिलेबस में डाला गया तो ये टॉपिक नहीं डाला गया क्योंकि उस समय ये ज्वलंत मुद्दा नहीं था। लेकिन उसके साथ ही ये आप ध्यान रखें कि वहाँ पर राजकोषीय नीति या फिर सार्वजनिक आय और व्यय पर बारे में लिखा गया है और विनिवेश इसी सार्वजनिक आय का एक प्रमुख हिस्सा अभी करंट सिनेरियो पर बना हुआ है। तो किसी भी ऐसे क्वेश्चन को देखकर आप परेशान ना हो कि ये सिलेबस पर नहीं है। ध्यान रखें, अगर वो सिलेबस पर आपको वर्ड टू वर्ड नहीं दिख रहा है, इसका अर्थ ये है कि वो सिलेबस पर कहीं डीप जाकर वो टच कर रहा होगा और वो करंट पर अभी बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ पर है, इसलिए उसकी महत्वता इतनी है कि वो सर क्वेश्चन पूछा जाना बहुत ही अपेक्षित है। इससे ये भी जानकारी जांचकर्ता देख लेना चाहता है कि आप एक सिविल सर्वेंट होने के नाते अपने आसपास में जो घटनाक्रम घटित हो रही हैं उससे कितना ज़्यादा आप वाकिफ़ हैं। उसके अलावा अब बात आती है कि जब ये इकोनॉमी पढ़ लेते हैं तो समझ में नहीं आता, उसके लिए आपको थोड़ी सी इकोनॉमी पढ़ने की रणनीति पर थोड़ा सा परिवर्तन करना पड़ेगा। आपको इसे कनेक्ट कर कर पढ़ना पड़ेगा। इकोनॉमी पढ़ने का बहुत ही आसान तरीका है कि सारे ही टॉपिक को आपस में जोड़ दिया जाए। राष्ट्रीय आय, बैंकिंग, मुद्रा स्फीति, उत्पादन, वृद्धि, विकास, भुगतान का संतुलन, राजकोषीय नीति, ये हमारे सहूलियत के लिए हमने इसे अलग-अलग नाम दिया है। अगर आप इन सारे चीज़ों को जोड़कर पढ़ लेंगे तो इकोनॉमी जितना डरावना दिखता है, विश्वास मानिए उतना ही सरल है। और इसे कनेक्ट करते हुए मेरे द्वारा पढ़ाया भी गया है। हमारे मोबाइल कोर्स पर आप जाकर ये वीडियो भी देख सकते हैं। वेबसाइट पर जब आप विजिट करेंगे मोबाइल कोर्स पर आपको इकोनॉमी के और साथ ही साथ हमारे सारे ही विषयों के जो आपके वीडियोस हैं वो बहुत ही अच्छे तार्किक तौर पर एक बहुत ही अच्छी गुणवत्ता के साथ वहाँ पर आपके लिए उपलब्ध भी है, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। अब आते हैं दूसरे समस्या पर। समस्या ये है कि हम जब लिखते हैं तो इकोनॉमी शब्दावली हमारे उपयोग, हम, हम शब्दावली हम प्रयोग में नहीं ला पाते हैं। उसके पीछे या उसके समाधान के लिए मेरा एक ही सुझाव है और वो सुझाव ये है, प्रैक्टिस। जब जब आप प्रैक्टिस करते जाएं, जब जब आप आंसर लिखेंगे तब तक आप उन शब्दों को लाने का प्रयास करते जाएंगे। आज अभी जब आप लिखेंगे हो सकता है कि आपका उत्तर बहुत ही वाहियात लगे आपको स्वयं खुद, लेकिन ये सुधार एक निरंतर प्रक्रिया है। आप ऐसा प्रयास करते जाएं कि आप अगले क्वेश्चन पर और थोड़ा सा इसको चीज़ को बिल्ड करें, और अच्छे भाषा का प्रयोग करें और शब्दावली इकोनॉमी वाली लाएं और धीरे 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 प्रैक्टिस करते करते वह आप डेवलप कर ले जाएंगे, ये विश्वास मानिए। डिमोरलाइज करने से आपने आप को कोई लाभ नहीं होना है, लेकिन क्षति बहुत ज़्यादा होने वाली है और वो क्षति आप ही की होगी। लेकिन अगर आप ऐसे मॉडिफिकेशन करते जाएंगे तो बिल्कुल उसका बेशक लाभ तो ज़रूर मिलेगा। तो इसलिए आपको प्रैक्टिस करते जाना है। दूसरी चीज़ कि कौन सी किताब पढ़ें इकोनॉमी के लिए, कई बार ये कमेंट पर या फिर अन्य मीडियम पर पूछा भी गया है कि कौन सी किताब को इकोनॉमी के लिए पढ़ा जाए। तो देखिए, अगर आप बहुत सारे किताबों को जो बाज़ार में उपलब्ध हैं अगर आप उसको देखें तो अच्छे स्टैंडर्ड किताब भी आपको दिखेंगे, कुछ किताब ऐसे भी दिखेंगे जिसका स्टैंडर्ड नहीं है। अच्छे किताबों पर अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय स्तर पर आपको रमेश सिंह की किताब दिख जाएगी, आपको महेश बर्नवाल की किताब भी दिख जाएगी। लेकिन इन किताबों के साथ में एक आपको और जटिलता मिलती है और वो ये है कि यह किताब यूपीएससी फॉर्मेट पर बनाया गया है और यूपीएससी फॉर्मेट पर बनाने के बाद अगर आप उसे cgpsc के लिए पढ़ें तो आप बहुत ज़्यादा ही यहाँ पर ज्ञान के सागर में डूबते चले जाएंगे और वो उतनी ज़रूरत नहीं है। ध्यान रखिएगा, इंडियन इकोनॉमी पेपर पाँच के पार्ट एक का भाग है जो कि मात्र 50 से 55 नंबर कवर करने वाला है आपके मेंस के टोटल मार्क्स से। तो इसलिए आपको ऐसे किताबों का चयन करना होगा जो ज़रूरत से ज़्यादा जिस पर बातें ना लिखी हों, जो आपके cgpsc के एग्जाम से डायरेक्टली टच में आता है। इसके लिए competition community ने इकोनॉमी की किताब और साथ ही साथ cgpsc को केंद्र में रखते हुए भारत के समान अध्ययन और छत्तीसगढ़ समान अध्ययन की किताबें भी लाकर बाजार में आपको देखने को मिलेगा। वो आप अगर उससे आप पढ़ेंगे तो CGPSC ओरिएंटेड है। चलिए, अब उसके बाद बात आती है कि हम इसे क्वेश्चन का आंसर कैसे करेंगे। देखिए, स्थिर भाव और प्रचलित भाव एक बहुत ही बड़ी अवधारणा है। इसका कंसेप्ट अगर समझने हम बैठें तो बहुत ज़्यादा समय यहाँ पर व्यर्थ चला जाएगा और हम वो उद्देश्य इस CGPSC प्रोग्राम का हम धूमिल नहीं करना चाहते। लेकिन इस अवधारणा से संबंधित आपको हमारे प्लेलिस्ट पर मोबाइल कोर्स के डेमो लेक्चर पर स्थिर भाव प्रचलित भाव का आपको अवधारणा भी आपको देखने को मिल जाएगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं। हम सीधे तौर पर आते हैं कि इस जो आपका क्वेश्चन है इसका आंसर कैसे होगा। देखिए, हमें अभी तक जीडीपी की परिभाषा एकदम अच्छे से पता चल गई है। अब जब जीडीपी की परिभाषा हमें पता चल गई है तो अब हम उसमें जितनी भी सारी चीज़ें मॉडिफिकेशन करके हम लिख सकते हैं हम लिख लेंगे और कम इनपुट पर ज़्यादा आउटपुट निकालना ही हमारा यहाँ पर सबसे स्मार्ट तरीका है। अब जीडीपी हमको पता है स्थिर भाव क्या होता है, तो एक बार एक मोटा-मोटी तौर पर कि जितने भी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन हुआ है उसकी मौद्रिक मूल्य की गणना किसी एक आधार वर्ष के आधार पर निकाली जाती है, on the basis of base year prices. तो अब आप जब जीडीपी की यहाँ जब आप ये स्थिर भाव की परिभाषा लिखेंगे तो पूरी की पूरी जीडीपी की परिभाषा आपको लिखनी होगी और कहीं एक बिंदु पर आकर आपको ये स्थिर भाव वाला मॉडिफिकेशन फ्लेवर वहां पर जोड़ना होगा। जैसे कि उदाहरण के तौर पर हम परिभाषा हिंदी में अगर देखें जीडीपी का, एक निश्चित समय अवधि पर किसी भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को, रुक जाइए अब स्थिर भाव यहाँ पर घुसने वाला है, मौद्रिक मूल्य को आधार वर्ष के आधार पर जब निकाला जाए तो वह जीडीपी स्थिर भाव कहलाता है। प्रचलित भाव पर आप डेफिनेशन पर क्या लिखेंगे, सेम जीडीपी की डेफिनेशन आपकी आगे बढ़ेगी और बस आप वहां पर क्या चेंज करेंगे, जैसे ही मौद्रिक मूल्य आएगा आप वहां पर क्या लिखेंगे, मौद्रिक मूल्य को बाजार में उपलब्धता के आधार पर जब निकाला जाए, on the basis of availability in the market, तब आपका हो जाएगा जीडीपी प्रचलित भाव या जीडीपी करंट प्राइस पर निकाला जाना। यह हो गया इसके डेफिनेशन पर। अब उसके बाद देखिए मैंने इसे अंतर के फॉर्मेट पर रख दिया है, लेकिन ये इसलिए ताकि आपको समझ में आए। अब जब जीडीपी कांस्टेंट प्राइस निकाला जाता है तो कौन से वर्ष का मौद्रिक मूल्य यहां पर लिया जाएगा वस्तु और सेवाओं का, तो वह लिया जाता है आधार वर्ष का, बेस ईयर का। और आधार वर्ष अभी वर्तमान पर 2011-12 हमने यहां पर रखा हुआ है। ऐसी चर्चा उठ रही है कि 2017-18 को किया जाएगा, लेकिन वर्तमान परिदृश्य पे आधार वर्ष अभी हमारा 2011-12 है। लेकिन जब जीडीपी प्रचलित भाव निकाला जाता है तो जीडीपी प्रचलित भाव पर जो हम वर्ष लेंगे वो कौन सा लेंगे, तो वह लेंगे वर्तमान वर्ष या फिर करंट ईयर, और इसी के आधार पर यह करंट ईयर प्राइसेस या करंट प्राइस जीडीपी कहलाता है। चलिए मुद्रास्फीति की अगर हम बात करें तो स्थिर भाव की जो जीडीपी रहेगी उसमें मुद्रास्फीति रहित रहेगी वह मौद्रिक मूल्य। ये पूरा का पूरा स्थिर भाव और प्रचलित भाव का कंसेप्ट ही मुद्रास्फीति के प्रभाव को वस्तु और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के साथ में जोड़कर और बिना उसके देखे जाने पर निर्भर करता है। तो ये मुद्रास्फीति स्थिर भाव पर नहीं होगा, लेकिन अगर आप प्रचलित भाव पर निकालेंगे तो वहां पर जो मौद्रिक मूल्य होगा वहां पर मुद्रास्फीति जोड़ी जाती है। आप यहां पर प्रवृत्ति के बारे में अगर कहें, चूंकि यहां पर मुद्रास्फीति नहीं जोड़ी जाती इसलिए ये वास्तविकता दर्शाती है मौद्रिक मूल्य की, रियलिटी। इसीलिए स्थिर भाव जीडीपी को हम रियल जीडीपी भी कहते हैं या वास्तविक जीडीपी भी कहते हैं। और वहीं जब प्रचलित भाव पर हम जाएंगे तो यहाँ पर नॉमिनल जीडीपी या फिर नाम मात्र जीडीपी ये बनता है। मुद्रास्फीति के प्रभाव को जुड़ जाने के कारण हम वास्तविक रूप पर वस्तु और सेवाओं का कितना उत्पादन हुआ है ये उसके मौद्रिक मूल्य के आधार पर नहीं निकाल पाते। इसलिए वास्तविकता उत्पादन की, वास्तविकता वृद्धि की, वास्तविकता वास्तविकता की ये जानने के लिए हमको मुद्रास्फीति रहित मौद्रिक मूल्य अर्थात जीडीपी स्थिर भाव निकालना पड़ता है। चलिए अब हम आगे बढ़ें तो हम इक्वेशन के फॉर्मेट पर भी यहाँ पर कुछ चीज़ लिख सकते हैं। जैसे कि समीकरण या इक्वेशन हमें यहाँ पर बताना हुआ तो हम यहाँ पर क्या कर लेंगे कि जो आपका जीडीपी स्थिर भाव होगा, स्थिर भाव, यह स्थिर भाव कैसे निकलता है, तो जो आपका नाम मात्र जीडीपी होगा उसमें से मुद्रास्फीति को घटा दिया जाता है। और जब वही आप प्रचलित भाव पर जाएंगे तो इस इक्वेशन को एज it is पलटी कर देंगे। तो अगर आप जीडीपी स्थिर भाव और प्रचलित भाव के मध्य अंतर स्थापित करने को पूछा जाए तो आप इस तरीके से लिखें। सिर्फ आपसे जीडीपी स्थिर भाव पूछा जाए तो यहाँ पर दिए गए चीज़ों को आप लिख दें तो आपका जीडीपी स्थिर भाव की पर्याप्त जानकारी हो जाएगी। परिभाषा, कौन से वर्ष में मौद्रिक मूल्य लिया जाता है, मुद्रास्फीति होता है क्या, उसकी प्रवृत्ति कैसी रहती है और उसकी इक्वेशन कैसी है। सिर्फ इसे ही आप देखें तो ये अकेले आपका 30 शब्द, 60 शब्द और 100 शब्द में भी बन सकता है। और ठीक उसी प्रकार जब प्रचलित भाव पर पूछा जाए तो आप वहां पर सारी चीज़ों को एज it is लिख दें। अंतर पर भी हो गया ये दोनों चीज़, पर्टिकुलर एक दूसरे से पूछा जाए तो भी पूछ हो गया। और जब आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए जैसे हमने क्वेश्चन दिया था Discussion Community पर कि अवधारणा क्या है, तब आप पैराग्राफ में पहले जीडीपी प्रचलित भाव को समझा दें और फिर उसके बाद दूसरे पैराग्राफ में जीडीपी स्थिर भाव को भी समझा दें और आपको अच्छे खासे मार्क्स यहाँ पर मिल जाएंगे। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न के एक्सप्लेनेशन पर। अगला जो प्रश्न है वो व्यय विधि से संबंधित है। इस प्रश्न के एक्सप्लेनेशन पर आने से पहले थोड़ी सी फिर से बातचीत कर ली जाए। बातचीत है रिव्यू को लेकर कि हमारे Discussion Community पर रिव्यू कैसे हो। देखिए, जब भी एक छात्र, हम ऐसा मानते हैं कि जब भी एक छात्र उत्तर लिखता है, मेहनत करता है और Discussion Community पर जाकर अपने उत्तर को पोस्ट करता है, उसे यह उम्मीद रहती है कि कोई फैकल्टी उस पर रिव्यू करे, उस पर उसे सुझाव दे, उसके कमियों को बताएं, उसकी जो अच्छाइयाँ है उससे उसको मुलाकात करवाए, उसे मुखातिब करवाए, ये वह अपेक्षा ज़रूर करता है। अब हमारे एंड से कि क्योंकि आप लोगों का इतना स्नेह है, इतना प्यार है कि हमारे इस इनिशिएटिव पर आपने बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना शुरू कर दिया और बहुत ज़्यादा यहाँ पर हमारे पास आंसर भी आ गए हैं। हमने रिव्यू भी यहाँ पर किया, कुछ के रिव्यू किए और कुछ के रिव्यू हम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास भी थोड़ी सी समय की पाबंदी हो जाती है। अब हम उस चीज़ पर ज़रूर यहाँ पर प्रयास कर रहे हैं कि कैसे सबको सही तरीके से रिव्यू का मॉडल यहाँ पर सेट किया जाए। एक तरीका हो गया ये जिस पर हम कार्य कर रहे हैं और हम उसको और बेहतर करते जाएंगे। एक दूसरा भी यहाँ पर विकल्प हो सकता है, क्यों ना छात्र एक दूसरे के ही आंसर कॉपी को रिव्यू दें। अब बात यहाँ पर यह आती है कि जब एक छात्र अपना उत्तर वहाँ पर लिखेगा और कोई दूसरा वहाँ पर जब रिव्यू देगा तो आपको इतना सुनिश्चित करना होगा, इतना धैर्य रखना होगा, इतना कोमल मन का होना पड़ेगा कि किसी के दिए गए रिव्यू पर आप ना तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर व्याकुल हो जाएं, भयभीत हो जाएं और ना बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर खुशी के मारे पगला जाएं। आपको यहाँ पर ये देखना होगा कि जो रिव्यू आ रहा है उसे आप कितने बढ़िया तरीके से अपने डेवलपमेंट के लिए यूज़ कर सकें और ठीक इसी प्रकार का आप दूसरों के उत्तर पर भी क्या करें, अपने रिव्यू यहाँ पर दें।
जब इस तरीके से छात्र आपस में एक दूसरे के आंसर को देखेंगे, क्योंकि देखते तो हैं आप, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि जब आप उत्तर वहां पर पोस्ट करेंगे तो आप दूसरों के उत्तर नहीं पढ़ते, पढ़ने के बाद कोई प्रतिक्रिया नहीं करते तो ये फिर गलत बात है। आप देखिए, आप पढ़िए, आप दूसरों को रिव्यू करिए, दूसरे आपको रिव्यू करेंगे। इस सारे ही चीज़ों से आप ये मान कर चलें कि जो आपके प्रतिभागी आपके साथ हैं उनमें से बहुत ज़्यादा लोग ऐसे भी हैं जो काफ़ी अनुभवी हैं और उनके द्वारा दिया गया रिव्यू भी आपके लिए लाभदायक बिल्कुल हो सकता है। जब वहाँ पर ऐसा हो कि आप एक दूसरे को रिव्यू करने लगें तब आप ये देखेंगे कि काफ़ी और अच्छा आपका डेवलपमेंट यहाँ पर बनता जाएगा और हम भी वहाँ पर रिव्यू का मॉडल जो सेट कर रहे हैं वो भी हो जाएगा और रिव्यू तो हम करते रहेंगे। तो ये भी एक रिव्यू का मॉडल है कि छात्र आपस में एक दूसरे को रिव्यू दें, एक दूसरे की प्रशंसा करें, एक दूसरे की कमियों को बताएं। बहुत ही तार्किक तौर पर, बहुत ही मर्यादित तौर पर वहाँ पर आप एक अच्छे तौर पर आपस में मेलजोल बनाएं। चलिए अब हम आते हैं इस व्यय विधि पर संबंधित प्रश्न पर। प्रश्न कहता है जीडीपी आकलन के व्यय विधि को समझाएं। तो आप इसको कैसे समझाएंगे? तो सबसे पहले तो आप ये बता दें कि व्यय विधि है क्या। व्यय विधि क्या है? तो जीडीपी आकलन का ऐसा प्रक्रिया है जिसमें अंतिम वस्तुओं और सेवाओं को क्रय करने के लिए कितनी यहाँ पर मौद्रिक राशि अदा करनी पड़ती है, उनको जब जोड़ दिया जाता है तो हमें यहाँ पर व्यय विधि से निकाला गया जीडीपी का मौद्रिक मूल्य प्राप्त होता है। अब इस व्यय विधि पर क्या इक्वेशन अप्लाई किया जाता है उसे यहाँ पर लिख लेते हैं। इसका बहुत ही अच्छा उत्तर जो है वो पंखुड़ी ने लिखा है। आप पंखुड़ी के आंसर को जाकर वहाँ पर देख सकते हैं कि कितने बेहतर तरीके से उन्होंने अपने इस उत्तर को वहाँ पर प्रेजेंट किया है, अच्छे शब्दों का चयन भी किया है और काफ़ी ही अच्छी जानकारी वहाँ पर लिख दी है उन्होंने। और इसे समझाते हुए उन्होंने इस C plus I plus G plus X minus M का इक्वेशन भी वहाँ पर दर्शाया है। तो कई लोगों ने जीडीपी की डेफिनेशन पर ही इस इक्वेशन को लिख दिया, इसे आप परहेज करेंगे। C plus I plus G plus X minus M क्या है? तो यह बताया गया है कि C जो है वह निजी खपत को इंगित करता है, प्राइवेट कंजप्शन। I जो है वह निवेश को इंगित करता है, G जो है वो सरकारी व्यय को इंगित करता है और जो x minus M है वो निवल निर्यात को इंगित करता है। इसका अर्थ यह है कि निजी खपत के लिए जितने अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का क्रय किया गया उन खर्चों को सी कंपोनेंट पर रखा गया, आई कंपोनेंट पर उन खर्चों को रखा गया जिन खर्चों के माध्यम से किसी पूंजी का निर्माण किया गया हो। पूंजी निर्माण से तात्पर्य कि कुछ ऐसा खर्चा जिससे आपको आगे लाभ अपेक्षित हो। सरकारी व्यय पर किया गया, अर्थात सरकार जो व्यय करती है अंतिम वस्तुओं और सेवाओं पर उसको, और यहाँ पर एक्स जो हो गया आपका एक्सपोर्ट और एम जो हो गया इंपोर्ट। ये सारे ही घटकों के जब मौद्रिक मूल्य आप जोड़ देंगे तो यह व्यय विधि से निकाला गया जीडीपी यहाँ पर दर्शाने लगेगा। तो इस प्रकार से यह व्यय विधि पर किस प्रकार से जीडीपी आकलन किया जाता है तो मुख्य रूप से इस इक्वेशन के एक्सप्लेनेशन पर निर्भर करता है। तो आप इसे इस तरीके से बढ़िया सा सुसज्जित भाव में लिख दें। पंखुड़ी के आंसर जाकर देखिएगा, काफ़ी बेहतर उन्होंने लिखा है। पंखुड़ी इसी तरीके से आगे बढ़ते जाइए, बेशक आपकी काफ़ी अच्छी क्वालिटी बढ़ चुकी है और बढ़ते रहेगी। और बाकी लोग भी ऐसा प्रयास करें कि इस वीडियो को या फिर जब हम आंसर एक्सप्लेनेशन करें तो आंसर एक्सप्लेनेशन करते समय आपका नाम स्वयं उस क्वेश्चन पर हमारे मुँह से निकलने लगे। चलिए अब हम आते हैं हमारे अंतिम प्रश्न पर, जो कि कारक लागत और बाजार लागत पर आधारित था। जीडीपी कारक लागत और जीडीपी बाजार लागत हमारा अंतिम प्रश्न है। देखिए यहाँ पर मैंने कॉलम के फॉर्म में रख दिया है। आपको ऐसा प्रतीत हो रहा होगा कि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे अंतर के डिफरेंस बिटवीन वाले फॉर्मेट पर होंगे, वो इसलिए क्योंकि सभी प्रकार के यहाँ पर जो क्वेश्चन के पैटर्न है उसे कवर किया जा सके। जब अंतर वाला यहाँ पर हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ऐसा ही रख देंगे। जब सिर्फ जीडीपी कारक लागत क्या होता है तो हम यहाँ पर लिखी हुई चीज़ों को वहाँ पर लिख देंगे, और जब जीडीपी बाजार लागत के बारे में पूछा जाएगा तो यहाँ पर लिखी हुई चीज़ों को वहाँ पर सिंगुलरली वहाँ पर प्रेजेंट कर देंगे। तो इस तरीके से हम सारे पैटर्न को कवर करना चाहते हैं, इसलिए इस फॉर्मेट पर हम रखे हैं। इस अंतिम प्रश्न को शुरू करने से पहले फिर से छोटी-छोटी मगर मोटी बातें, तो वो ये है कि आप जब यहाँ पर इकोनॉमी के क्वेश्चन देख रहे हैं तो बहुत ही स्टैटिक क्वेश्चन है, बहुत ही स्टैटिक आंसर होंगे। बेसिक कंसेप्ट्स हैं, मतलब कि ऐसे एक कंसेप्ट्स जो कई सालों से यही लगातार बने हुए हैं। लेकिन जब आप दूसरे जो हमारे क्वेश्चंस देखेंगे जो 24 तारीख को Discussion Community पर आया है इकोनॉमी को, वो डायनामिक क्वेश्चन है। और साथ ही वो वाला वीडियो आपके लिए देखना बहुत ज़्यादा ही आवश्यक है। क्यों? क्योंकि उस वीडियो को देखने के बाद आपको इकोनॉमी विषय को देखने का, उसके आंसर लिखने का जो नज़रिया है वो पूरी की पूरी तरीके से एकदम बदल जाएगा। जहां पर हमने वर्चुअस साइकिल और विशियस साइकिल ऑफ इकोनॉमी पर बात किया है, हमने ये क्वेश्चन पूछा है कि आर्थिक मंदी के कारण क्या है, और अगला और अंतिम क्वेश्चन वो ये है कि गिरती हुई अर्थव्यवस्था को पुनः अपने रास्ते पर लाने के लिए क्या कदम उठाए जा सकते हैं। तो जब आप इस तरीके से उस टॉपिक को, इस क्वेश्चन को जब आप देखेंगे, उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे, उसके आंसर लिखेंगे, तब आपको इकोनॉमी के आंसर कैसे लिखा जाए ये आप बहुत अच्छे से समझ आएंगे। और साथ ही साथ कई लोगों का ऐसा भी प्रश्न होता है, जैसा कि एक प्रश्न हमारे पास आया था, इनका क्वेश्चन था कि अगर हमें आंसर नहीं आता तो क्या कुछ भी लिखकर आएंगे तो मार्क्स मिलेगा क्या? तो ऐसा नहीं, देखिए, अगर आप कोई क्वेश्चन आपको मिलता है मेंस में जिसके बारे में आप पर्याप्त जानकारी नहीं है, जो पूछा गया है वो नहीं पता, लेकिन उससे मिला जुला कुछ पता है, तो आप बिल्कुल लिखाइए और जांचकर्ता वाले को जितना उपयुक्त वहां पर लगेगा उतना आपको मार्क्स दे दिया जाएगा। लेकिन अगर आप ऐसा करेंगे कि उस क्वेश्चन के बारे में कुछ भी नहीं पता है और आपने कुछ भी लिख दिया है, तब आप समस्या में जा सकते हैं, क्योंकि आपकी छवि वहां पर नकारात्मक हो जाएगी और बाकी के जो आपके आंसर जो इस पर आपने काफ़ी अच्छा वहां पर प्रेजेंटेशन दिया है, वहां पर के मार्क्स पर वो नेगेटिव इम्पैक्ट डालेगा। तो आप बिल्कुल कोई भी क्वेश्चन छोड़ के मत आइए, आंसर आप ऐसे लिखिए कि जितना ज़्यादा उसके करीब या जितना ज़्यादा प्रमाणिक उत्तर आप वहां पर लिखेंगे उतना बेहतर होगा। चलिए इस क्वेश्चन पर अगर हम आए तो जीडीपी कारक लागत, जीडीपी बाजार लागत। जीडीपी हमको पता है वस्तु और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य। अब ये कारक लागत क्या है? देखिए, जब यह वस्तु और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य उत्पादन के कारकों के आधार पर निकाला जाता है, जैसे कि लैंड अर्थात भूमि, लेबर अर्थात श्रम, कैपिटल अर्थात पूंजी और उद्यम अर्थात हमारा ये एंटरप्रेन्योरशिप, ये उत्पादन के कारक हैं। उत्पादन के कारक से तात्पर्य ये वो चार कारक हैं जिनके बिना वस्तु और सेवाओं का उत्पादन करना असंभव है। तो जब हम इनके आधारों पर अर्थात लैंड के सामने पर हमने किराया निकाला, श्रम के सामने में हमने मजदूरी निकाली, पूंजी के सामने ब्याज निकाला, उद्यम के सामने हमने फायदा निकाला, प्रॉफिट निकाला। तो जब इस वेजेस, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, रेंट के आधार पर किसी वस्तु और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य जब निकाला जाता है तो वह कारक लागत पर निकाली गई मौद्रिक मूल्य होती है। अब इसे डेफिनेशन के फॉर्मेट पर कैसे रखेंगे जीडीपी पर, तो जरा हम देखते हैं। निश्चित समय अवधि पर किसी भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादन उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को उत्पादन के कारकों के आधार पर जब निकाला जाए। पंखुड़ी के आंसर देख लीजिएगा, काफी अच्छा लिखा है उन्होंने इस पर। किसके आधार पर? तो उत्पादन के कारकों के आधार पर। अब उत्पादन के कारक क्या थे, तो हमने क्या देखा यहाँ पर, भूमि अर्थात लैंड। आप यहाँ पर लिख सकते हैं money value of all the final goods and services when calculated on the basis of factor of production. भूमि के सामने में आपने क्या निकाला था यहाँ पर, आपने निकाला था किराया। पूंजी के सामने उत्पादन के कारकों की जो आय थी वहां पर आपने निकाला ब्याज। उद्यम के सामने आपने निकाला लाभ, और फिर उसके बाद जो अंतिम आपका कारक बच जाता है वह है श्रम, और श्रम के सामने आपने निकाला था मजदूरी। क्लियर है? तो इस प्रकार से इन उत्पादन के कारकों के आधार पर, इस मौद्रिक मूल्य के आधार पर जब वस्तु और सेवाओं की गणना की जाएगी, मौद्रिक मूल्य की गणना की जाएगी, तो कारक लागत पर निकाला गया वह सकल घरेलू उत्पाद होगा। अब ठीक इसे बाजार लागत पर, तो बाजार लागत पर क्या, तो वस्तु और सेवाओं की जो मौद्रिक मूल्य है वो बाजार में उपलब्धता के आधार पर जब निकाला जा रहा है तो जीडीपी बाजार लागत पर आप इसे कह देंगे। एक निश्चित समय अवधि पर किसी भौगोलिक क्षेत्र के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को बाजार में उपलब्धता के आधार पर जब निकाला जाए तो जीडीपी बाजार लागत पर।
अब यहाँ पर आपको जीडीपी कारक लागत पर और कुछ यहाँ पर पॉइंट जोड़ना हुआ, क्योंकि ये लगभग आपका 60 से 100 शब्दों पर ये उत्तर बनेगा। तब आप क्या लिखेंगे, इक्वेशन लिखेंगे। जीडीपी कारक लागत बन जाता है, अगर आपको बाजार लागत तक पहुंचना है तो जीडीपी बाजार लागत से अप्रत्यक्ष करों को आप घटाएंगे और सब्सिडी को लेकर आकर वहां पर जोड़ देंगे। ठीक है, जब आप बाजार लागत पर जाएंगे तब आपको इस इक्वेशन को पलट देना है। पलटेगा कैसे कि आप जीडीपी जब बाजार लागत देखेंगे तो जीडीपी कारक लागत पर जब अप्रत्यक्ष कर को जोड़ा जाएगा और सब्सिडी को घटाया जाएगा तब आपको जीडीपी बाजार लागत वहां पर मिल जाएगा। चलिए अब यहाँ पर आपको अंतिम क्या बताना है कि जो जीडीपी फैक्टर कॉस्ट होता है वो हमेशा जीडीपी बाजार या मार्केट कॉस्ट से कम होने वाला है। ठीक, आप वहां पर भी इसे लिख सकते हैं। जीडीपी कारक लागत पर आपको और बताना होगा तो अगला जो पॉइंट होगा वो होगा क्वालिटी पर। जीडीपी कारक लागत जो है वो क्वालिटी दर्शाता है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन अर्थात उत्पादन के कारकों की गुणवत्ता। लेकिन जब आप बाजार लागत पर पहुंचेंगे तो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन अर्थात आपका उत्पादन के कारकों की गुणवत्ता के साथ साथ में राजकोषीय नीति, क्योंकि टैक्स और सब्सिडी यहां पर आप देख रहे हैं, सरकार की राजकोषीय नीति अर्थात क्वालिटी ऑफ फिस्कल पॉलिसी भी वहां पर शो करेगा कि कैसे सरकार की राजकोषीय नीति किसी भी देश के वस्तु और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को बढ़ा घटाकर वहां के उत्पादन को सीधे तौर से प्रभावित करती है। तो इस प्रकार से आपका कारक लागत बाजार लागत वाला भी प्रश्न यहां पर समाप्त होता है। ठीक, अब आप लोगों से अंतिम दो शब्द, और वो ये है अंतिम दो शब्द अर्थात वीडियो के अंतिम के दो शब्द, तो ये है कि आप और भी हमें सुझाव दें, अलग-अलग मीडियम से हमें बताएं कि और आप लोगों को क्या चाहिए और किस तरीके से इसे बेहतर बनाया जा सके, आपको भी लाभ पहुंचे, बाकियों को भी लाभ पहुंचे, इसलिए आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक स्प्रेड करें, शेयर करें और साथ ही साथ हमें सुझाव के तौर पर बताते जाएं कि कैसे हम इसे इतना बेहतर कर दें कि आपका मेंस निकलना सिर्फ CGPSC Mains Programme के द्वारा ही संभव हो जाए। तो चलिए फिर आगे और वीडियोस पर मिलेंगे। धन्यवाद।
पीएससी की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।